Maharashtra में आज हजारों परिवारों के अपने घर का सपना साकार होने जा रहा है। प्रधानमंत्री लगभग 2000 करोड़ रुपए की आठ अमृत परियोजनाओं की आधारशिला रखने जा रहे हैं।
आज के इस ऐतिहासिक आवास लोकार्पण समारोह में माननीय प्रधानमंत्री श्री Narendra Modi जी, महामहिम राज्यपाल श्री रमेश बैस, मुख्यमंत्री श्री एकनाथ शिंदे, उपमुख्यमंत्री श्री देवेंद्र फडणवीस, उपमुख्यमंत्री श्री अजीत पवार, Solapur जिले के प्रभारी मंत्री श्री चंद्रकांत पाटिल, गृह निर्माण मंत्री श्री अतुल सावे, रेनगर फेडरेशन के संस्थापक और मुख्य प्रवर्तक श्री नरसैया आडम और उपस्थित सभी मान्यवर, मैं वसुंधरा काशीकर आप सभी का Maharashtra शासन और Solapur की जनता की तरफ से तहे दिल से स्वागत करती हूँ। मेरा आपसे सभी से अनुरोध है, माननीय प्रधानमंत्री जी का आगमन हो चुका है, कृपया आप शांति बनाए रखें। आज का दिन अनेक अर्थ में बड़ा ही ऐतिहासिक और असाधारण दिन है। मुनव्वर राना साहब का एक शेर मुझे याद आ रहा है। मुनव्वर राना साहब ने कहा था कि सो जाते हैं फुटपाथ पर अखबार बिछाकर, सो जाते हैं फुटपाथ पर अखबार बिछाकर, मजदूर कभी नींद की गोली नहीं खाते। ऐसे हजारों मजदूरों का फुटपाथ से लेकर अपने खुद के मकान तक का सफर माननीय प्रधानमंत्री श्री Narendra Modi जी के अथक प्रयासों से आज साकार हुआ है। Pradhan Mantri Awas Yojana के तहत इन्हीं 15,024 कामगार और मजदूरों को हम उनके घर बड़े ही सम्मानपूर्वक प्रदान करने जा रहे हैं। इस देश का आज तक का सबसे बड़ा गरीब कल्याण का प्रोजेक्ट इसे कहा जाए तो अतिशयोक्ति नहीं होगी। इस परियोजना की कई विशेषताएं हैं, उसमें से एक कि यह इतनी विशाल परियोजना पूरी तरह से सोलर एनर्जी पर चलने वाली है। इससे बिजली की बचत तो होगी, पर उससे आगे बढ़कर रेनगर हाउसिंग फेडरेशन एमएसईबी को बिजली बेच सकता है। इसकी और एक असाधारण विशेषता यह भी है कि इस परियोजना में शत प्रतिशत घर उसकी मालकियत हमारी माँ बहनों के नाम पर की गई है। तीस हजार घरों का सवा लाख लोगों का एक पूरा का पूरा शहर इस परियोजना के माध्यम से Solapur में बसाया जा रहा है। Solapur की जनता की ओर से मैं माननीय प्रधानमंत्री जी का कृतज्ञता के साथ स्वागत करती हूँ और अनुरोध करती हूँ माननीय मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री जी से कि वे प्रधानमंत्री Narendra Modi जी का स्वागत करें।
प्रधानमंत्री जी को यहाँ हम राम दरबार की एक मूर्ति भी देने जा रहे हैं, जिसमें राम, लक्ष्मण, सीता और हनुमान इनकी मूर्तियां हैं। प्रधानमंत्री जी को हम Maharashtra सरकार की ओर से राम दरबार की मूर्ति यहाँ प्रदान करने जा रहे हैं, जिसमें राम, लक्ष्मण, सीता और हनुमान है। इस महान सपने को पूरा करने के लिए जिन्होंने असंगठित मजदूरों को इकट्ठा कर 365 एकड़ जमीन खरीद कर रेनगर हाउसिंग फेडरेशन की स्थापना की, वे श्री नरसैया आडम, इनके भगीरथ प्रयासों को प्रणाम। मैं नरसैया आडम जी से अनुरोध करती हूँ कि वे इस परियोजना की भूमिका के बारे में जानकारी दें।
आदरणीय पंतप्रधान Narendra Modi जी, भारत सरकार, राज्य के गवर्नर रमेश बैस साहब, राज्य के मुख्यमंत्री नामदार एकनाथ शिंदे, उपमुख्यमंत्री नामदार उद्धव ठाकरे, उद्धव ठाकरे माफ करा, क्यों देवेंद्र फडणवीस और उद्धव ठाकरे हमेशा आने से वो मेरे मुंह में बैठा है, मैं माफी चाहता हूं देवेंद्र जी फडणवीस, उप मुख्यमंत्री अजित पवार, मान्यवर सभी, सभी अधिकारी वर्ग, मेरे माँ बहनों, बुजुर्गों, देश के पंतप्रधान 9 जनवरी 2019 को यही Solapur में उन्होंने कौन शिला रखा था ये 30,000 घर का, और आज हमको खुशी हो रही है ये 30,000 में 15,000 लोगों को चाबी देने के वास्ते खुद दिल्ली से पंतप्रधान आए हैं। तमाम Solapur के तरफ से उनका मैं जाहिर अभिनंदन करता हूं। इतना ही नहीं है, पंतप्रधान ने एक करामत कर कर दिखाया। हमें एक बूंद पानी नहीं मिलने वाला था। मैं पीएम ऑफिस के पास गया, उन्होंने कोशिश किया और पंतप्रधान जी ने हमको वादा किया, एक महीने के अंदर एनटीपीसी का पानी तुमको मिलेगा। आज गौरव के साथ बोल रहा हूं, वो पानी लाए नहीं, गंगा लाए। 24 घंटा पानी हमको देने का वादा किया। इतना ही नहीं है, वो पानी को एक नया पैसा भी लगने वाला नहीं। ये अजरामर काम पंतप्रधान जी ने कर कर दिखाया है। हमारे राज्य के मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री, दूसरे उप मुख्यमंत्री, इनका बहुत बड़ा सहकार्य रहा। इन्होंने माड़ा के तरफ से बिन ब्याजी 270 करोड़ रुपए रे नगर को दिया है। मैं आज यकीन के साथ बोल रहा हूं, 31 दिसंबर 2024 के, के 30,000 मकान ये बन जाएंगे। ये भारत में पहला श्रमिक शहर हो रहा है। हमको इतनी खुशी है आज, ये हमारे लोगों में आज दिवाली और रमजान का माहौल मैं देख रहा हूं। हमारे कुछ सवाल हैं, कुछ अड़चन है पंतप्रधान जी। हमें क्या बैंक से पैसा मिला, 12,100 लोगों को मिला, लेकिन महीने को 2,000 हफ्ता बैठ रहा। हमारी आमदनी 7-8 हजार रुपए की, ये 2,000 इसमें गए तो हमारी जिंदगी कैसी चलेगी? तो मेरा सुझाव है पंतप्रधान जी से, हमारे राज्य के मुख्यमंत्री के तरफ से, आप 2 लाख रुपए सब्सिडी बढ़ाओ, ये हमारी विनंती है आपको। हमारी दूसरी विनंती है, बिजली को 1000-1200 रुपए जाते हैं। मैं खास कर कर देवेंद्र जी फडणवीस को विनंती करता हूं, हम 2-3 हजार देने को तैयार है, या सोलर बिठाओ, सोलर बिठाने के बाद 50 रुपए भी बिल नहीं आएगा। ऐसा करामत Maharashtra शासन के तरफ से होने वाला है। मेरी विनंती है उनको।
यहाँ पांच लाख को मकान है। केंद्र सरकार ने लेबर सेस लगाया हमारे ऊपर, दस लाख रहे तो लेबर सेस एक टक्का लगता है, और हमको लेबर सेस से पंद्रह हजार हमारा मकान का कीमत बढ़ने वाला है। आज दो साल हो गए, हम कोशिश कर रहे हैं, केंद्र के लेबर मिनिस्टर मानने को तैयार नहीं है। मेरी विनती रहेगी पंतप्रधान जी से, आप या एक टक्का हमारा लेबर सेस कम कीजिए। ये बगल में पचास हजार की बस्ती है, Maharashtra के मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री पास डेढ़ साल से मैं पूछ रहा हूं आपको, वहां रास्ते और ड्रेनेज नहीं है। वहां के हमारे बीड़ी महिला मुझे पूछती, रेनगर में सब कुछ आया, फिर हमको क्यों नहीं आना? तो ये पानी के वहां ड्रेनेज के वास्ते सत्तर करोड़ और रास्ते के वास्ते पौने दस करोड़, छह बार निवेदन आपके पास मैं दिया हूं, इसका भी निर्णय होना ये हमारी विनंती है, हमारी सबसे महत्व की विनंती है पंतप्रधान जी के सामने। आप देश में सदुसष्ट लाख लोग रिटायर हो चुके हैं, उनको पंचानवे के नीचे एक हजार उनको पेंशन मिलता है। कोश्यारी कमेटी का रिपोर्ट आ चुका है, छह साल हुआ। हमारी बहन मथुरा की खासदार हेमा मालिनी दो बार आपके पास आ चुकी, डेपुटेशन दिया। तो हमारी विनंती रहेगी कि ये संगठित कामगार हर महीने पांच हजार लोग मर रहे हैं, तो हमारी विनंती रहेगी पंतप्रधान जी को दस हजार रुपए पेंशन इस मौके पर आप देना, घोषणा करना। Solapur शहर एक क्रांतिकारक शहर है, ये मजदूर का शहर है, ऐसे शहर में आप इसका ये करना। दो हज़ार चौदह में पंतप्रधान जी ने हमको वादा किया था, मैं पूरा मिलिट्री का कपड़ा या दूंगा साहब, यहाँ एक लाख लोगों को नौकरी मिल सकती है।
हमें ऑर्डर दीजिए। वो ना वैसा काम यहाँ का मजदूर करने को तैयार है, लेकिन हमको काम ही मिलता नहीं है, तो हम क्या करें? पंतप्रधान जी, यहाँ का किसान का मैं आभारी हूं। 400 एकड़ जगह उन्होंने दिया है। वैसा ही मसला ये अक्कलकोट और बार्शी का चल रहा है। मैं मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री को निवेदन करता हूं, आप उस किसान को उनका मुआवजा दीजिए। किसान जुगर का टुकड़ा तुमको देता है। यही हमको ये बातें पंतप्रधान के सामने मुझे रखने का था। शांति से सुने हैं तो Solapur में श्रमिकों का शहर बन रहा है। साहब, आप हमको घर दिया नहीं, बंगला दिया है।
माननीय मुख्यमंत्री श्री एकनाथ शिंदे जी से अनुरोध है कि वे सभा को संबोधित करें।
छत्रपती शिवाजी महाराज की जय। भवानी जय श्रीराम। आई तुळजा भवानीच्या चरणी साष्टांग दंडवत। विठ्ठल रुक्मिणी शिवयोगी सिद्ध रामेश्वर महाराज, श्री स्वामी समर्थ महाराज यांना मनापासून वंदन। आजच्या आदरणीय प्रधानमंत्री महोदयांच्या शुभ हस्ते होणाऱ्या पीएम आवास योजनेच्या अफोर्डेबल हाऊसिंगमधल्या पहिल्या टप्प्यात पंधरा हजार घरांच्या या लोकार्पण प्रसंगी उपस्थित आपल्या देशाचे लोकप्रिय आणि यशस्वी प्रधानमंत्री Narendra Modi साहेब, दोन्ही आमचे उपमुख्यमंत्री, आपले गव्हर्नर साहेब, सर्व मंत्री महोदय आणि खासदार, आमदार, सर्व मान्यवर, आडाम मास्तर इकडे आहेत आणि हजारोंच्या संख्येने उपस्थित सोलापूरकर बांधव भगिनी आणि पत्रकार मित्रांनो, मी आपल्या या Solapurच्या पवित्र भूमीमध्ये आदरणीय देशाचे प्रधानमंत्री Narendra Modi साहेबांचं आपल्या सगळ्यांच्या वतीने मनापासून स्वागत करतो, त्यांना मनापासून धन्यवाद देतो।
आणि घरं मिळालेल्या सर्व कामगारांना मनापासून त्यांचंही अभिनंदन करतो. या घरकुल योजनेच्या भूमिपूजन सोहळ्याला माननीय प्रधानमंत्री महोदयांच्या शुभ हस्ते झालं होतं. त्यावेळी मोदीजी म्हणाले होते, शिलान्यास हमने किया है, चाबी देने में देने के लिए भी हम ही आएंगे. त्यानुसार आदरणीय मोदीजी आज आलेत. यालाच म्हणतात मोदी गॅरंटी. संत तुकाराम महाराजांनी म्हटलंय, बोले तैसा चाले त्याची वंदावी पाऊले. ही म्हण मोदी साहेबांसाठी तंतोतंत या ठिकाणी लागू पडती आहे. पडते ना लागू? समृद्धी महामार्गाचं भूमिपूजन असेल, तेही मोदी साहेबांच्या शुभ हस्ते झालं. त्याचं लोकार्पणही मोदी साहेबांनी केलं. अटल सेतू मुंबईतला एम टी एच एल त्याचं भूमिपूजन मोदी साहेबांनी केलं, त्याचं लोकार्पण देखील मोदी साहेबांनी केलं. अतिशय मोठा गेम चेंजर प्रकल्प आहे. मागच्या वर्षी दोन मेट्रो लाईनचा शुभारंभ झाला, त्याचाही भूमिपूजन मोदी साहेबांनी केलं होतं. ऐसी अनगिनत परियोजना है, इससे यह साबित होता है मोदी जी की गारंटी सिर्फ कागज पर नहीं होती, सिर्फ लफ्जों में नहीं होती, बल्कि एक वास्तवता में होती है, हकीकत में बदल जाती है. मोदी जी के हाथों में ही यश है. ऐसा सत्कर्म और भाग्य बहुत कम लोगों के हिस्से में आता है. इसलिए मैं फिर एक बार तहे दिल से हमारे आदरणीय लोकप्रिय प्रधानमंत्री जी का स्वागत करता हूं, उनका अभिनंदन करता हूं. और हम अपने आप को भी भाग्यशाली मानते हैं कि हमें ऐसे नेतृत्व का आशीर्वाद भी प्राप्त है और उनके नेतृत्व में विकसित भारत की संकल्पना में योगदान देने का अवसर भी मिला है. आदरणीय मोदी जी, मुझे यह कहते हुए गर्व हो रहा है, मैं कल ही दावोस से लौटा हूं. Maharashtra सरकार ने वहां लगभग तीन लाख तिरपन लाख तीन लाख तिरपन हजार करोड़ के एमओयू साइन किए.
एक डेढ़ लाख से ज्यादा एमओएस के स्वीकृति भी मिली है। वहां मुझे कई देशों के प्रमुख एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर, मिनिस्टर, उद्योजक, कई लोग मिले। सभी के जुबां पे सिर्फ एक ही नाम था और वो नाम था आदरणीय मोदी जी का। मुझे सुनकर बड़ा अनुभव, गर्व भी हुआ, फक्र भी हुआ और मेरे दिल में एक अभिमान की भावना भी थी, क्योंकि स्विट्जरलैंड दावोस में पूरी दुनिया के लोग आए थे, उद्योग जगत के लोग आए थे और उन्होंने पूरा भरोसा जताया कि फिर से यहाँ पर देश में हमारे निवेश करना है तो भारत में करना है। उनको गारंटी है मोदी सरकार फिर एक बार इस देश में सत्ता स्थापित करने वाला है, फिर एक बार मोदी सरकार और मोदी जी के साथ-साथ हमारे Maharashtra के भी राज्य की भी डबल इंजन की सरकार बनेगी। इस वजह से Maharashtra के ऊपर भी बहुत ही विश्वास जताया। इंफ्रास्ट्रक्चर है, कनेक्टिविटी है, स्किल मैन पावर है, सब्सिडी देते हैं और इसलिए अच्छी इन्वेस्टमेंट भी हो गई। लेकिन इसके पीछे भी आदरणीय मोदी जी का ही आशीर्वाद था, यह मैं खुले दिल से कहूंगा। और एक ग्लोबल लीडर, एक विजनरी लीडर, एक डायनामिक लीडर, एक दिया हुआ शब्द पूरा करने वाला लीडर, ऐसे ऐसे लोग वहां कहते थे। और इसलिए मैं इतना ही कहूंगा, Maharashtra की भी आपकी वजह से शान बढ़ी है, विकास भी तेजी से हो रहा है। सबसे ज्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर के प्रोजेक्ट आज Maharashtra में चल रहे हैं। केंद्र सरकार और आपकी सरकार, आपके वजह से यह संभव हुआ है। और इसलिए मैं आदरणीय मोदी जी को Maharashtra सरकार की ओर से धन्यवाद दूंगा।
आज से साढ़े तीन वर्ष पहले अयोध्या में प्रभु श्री राम जी का मंदिर की भी नींव प्रधानमंत्री जी ने रखी थी। आज वह पूरी दुनिया में चर्चित भव्य मंदिर का निर्माण भी हो रहा है और तीन दिन बाद इस मंदिर में प्रभु रामचंद्र जी को प्रतिष्ठित भी किया जा रहा है। यह करोड़ों करोड़ों राम भक्तों का सपना मोदी जी पूरा कर रहे हैं। इसकी भी उत्सुकता पूरे दुनिया में है। हम सब भी मानते हैं घर एक मंदिर है। वहां पर भी मुझे अबू धाबी के लोग मिले, उन्होंने कहा राम मंदिर तो बन रहा है अयोध्या में और अबू धाबी में भी एक मंदिर बन रहा है, उसका भी उद्घाटन मोदी जी करने वाले हैं देश के बाहर। ये अपने आप में एक बहुत बड़ी मिसाल है। आज आपको उसी मंदिर जैसे घरों की चाबियां सौंपी जा रही है। Pradhan Mantri Awas Yojana के तहत रे नगर देश की सबसे बड़ी श्रमिक कॉलोनी होगी। रे का अर्थ किरण होता है। साढ़े नौ साल पहले आदरणीय मोदी जी का इस देश के प्रधानमंत्री के पद पर विराजमान होना पूरे देश के लिए रे ऑफ होप यानी आशा की एक किरण थी और मोदी जी के रूप में उस रोशनी ने आज पूरा देश को प्रकाशमय कर दिया है। ये वास्तवता है, ये कटु सत्य है, ये हमारा अनुभव है। और रोटी, कपड़ा और मकान, ये हर इंसान की तीन प्राथमिक जरूरतें हैं। आज देश के हर गरीब को, जरूरतमंद व्यक्ति को यह उपलब्ध कराया जा रहा है। अस्सी करोड़ लोगों को मुफ्त अनाज देने वाले देने वाले मोदी जी, गरीबों के घर के घर बनाने के लिए मोदी जी, उनके घर में बिजली भी पहुंचाने वाले मोदी जी, रसोई गैस भी देते हैं और शौचालय भी बनाने का काम हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने किया है। मोदी जी ने संकल्प किया था कि इस देश की समृद्धि का और दस साल में देश का पूरा नक्शा बदलने का, और वो भी नक्शा बदल रहा है और आगे भी बदलेगा। यहाँ पर हमारे देश की मान मरातब पूरी दुनिया में ऊंचाई पे ले जाने का काम आदरणीय मोदी जी ने किया है, इसलिए मैं उनको धन्यवाद देता हूं। अडाम मास्तर जी, या ठिकाणी भद्रावती तर आठ ठिकाणी भूमिपूजन जे आहे त्याच्यामध्ये ड्रेनेज आहे, पाण्याच्या योजना आहे, सगळं आहे। आणि म्हणून एवढंच मी या प्रसंगी सांगतो। इसका भी लोकार्पण मोदी जी के हाथों से होगा, क्योंकि देश की जनता ने गारंटी दी है। फिर एक बार मोदी सरकार और इस बार 400 पार। जय हिंद, जय Maharashtra, जय श्री राम।
आज और एक परियोजना का शुभारंभ होने जा रहा है जिसका नाम है अमृत 2.0 योजना। अमृत 2.0 परियोजना Maharashtra के 413 स्थानीय निकायों में क्रियान्वयन हुआ है। प्रधानमंत्री जी से अनुरोध है कि वे अमृत 2.0 परियोजना का बटन दबाकर शुभारंभ करें। शहरों में स्वच्छ जल की आपूर्ति एवं सीवेज और शहरी परिवहन जैसी बुनियादी सेवाएं प्रदान करना इस परियोजना का उद्देश्य है।
शहर में रहने वाले मध्यम वर्ग के साथियों का जीवन आसान बनाने वाली इन नई सुविधाओं के लिए मैं आप सबको बहुत बहुत बधाई देता हूं।
अमृत 2.0 अभियान प्रधानमंत्री Narendra Modi की शहरों की जल सुरक्षा नीति के तहत अमृत योजना का जन्म हुआ है। राज्य के 145 शहरों में 28,000 करोड़ रुपए से ज्यादा की 300 से ज्यादा परियोजनाओं को मंजूरी दी गई है। इस अभियान के माध्यम से लगभग 41 लाख घरों को नल कनेक्शन से स्वच्छ जल और 38 लाख से ज्यादा घरों को मल निस्सारण की सुविधा प्रदान की जाएगी। योजना के अंतर्गत भिवंडी निजामपुर, कल्याण डोंबिवली, उल्हासनगर, शेगांव, सातारा, भद्रावती इन जगहों पर जल आपूर्ति प्रकल्पों का और सांगली जिले में मल निस्सारण प्रकल्प का निर्माण होगा। इन सारी परियोजनाओं की कुल लागत लगभग 1200 करोड़ रुपयों तक है। ऐसी योजनाओं के चलते भारत जैसे महान राष्ट्र के Maharashtra में प्रगति की रफ्तार अपनी चोटी पर है। मुख्यमंत्री एकनाथ जी शिंदे के नेतृत्व में उप मुख्यमंत्री देवेंद्र जी फडणवीस और उप मुख्यमंत्री अजितदादा पवार इस विकास की प्रक्रिया को निरंतर गति देने का प्रयास सफलतापूर्वक कर रहे हैं। प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना, गरीब ठेले वाले, रेडी वाले, पटरी पर सामान बेचने वाले, हमारे ये सब साथी सड़क विक्रेता आत्मनिर्भर बने, इस हेतु हमारे प्रधानमंत्री सम्माननीय Narendra Modi जी द्वारा प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना की शुरुआत की गई। इस योजना के माध्यम से दस हजार रुपयों तक एक माइक्रो क्रेडिट की सुविधा उपलब्ध कराई जा रही है। ये योजना बिना गारंटर लोन प्रदान करती है। समय पर भुगतान करने वाले उपभोक्ताओं को योजना के दूसरे हिस्से में बीस हजार रुपयों तक और तीसरे हिस्से में पचास हजार रुपयों तक की क्रेडिट सुविधा उपलब्ध होगी। एक वर्ष के कार्यकाल के लिए स्ट्रीट वेंडर्स को सालाना सात फीसदी की दर से ब्याज सब्सिडी भी मिल सकती है।
ऐसी योजनाओं के माध्यम से राष्ट्र के सभी स्तर के नागरिकों का जीवन अधिक सुखद और समृद्ध करना विकसित भारत संकल्प का ध्येय है।
और वह मंगल क्षण नज़दीक आ गया है। प्रधानमंत्री आवास परियोजना के तहत रेनगर हाउसिंग फेडरेशन के 15,000 लोगों को घरों का हस्तांतरण होने जा रहा है। माननीय प्रधानमंत्री जी से अनुरोध है कि वे इस परियोजना के कुछ लाभार्थियों को अपने कर कमलों से घरों की चाबी सौंपकर परियोजना का लोकार्पण करें। मैं आमंत्रित करूंगी मंच पर सुनीता मुदप्पा जगले और उनके पति मुदप्पा मरप्पा जगले इनको। माननीय प्रधानमंत्री जी से अनुरोध है कि वे इन लाभार्थियों को घरों की चाबी सौंपकर लोकार्पण करें। सुनीता मुदप्पा जगले और उनके पति मुदप्पा मरप्पा जगले अभी न्यू जगजीवन राम झुग्गी झोपड़ी में रहते हैं और अपने खुद के घर में, मकान में वो अब जाएंगे। इसके बाद मैं मंच पर आमंत्रित करना चाहूंगी लता विजय दसरी और उनके पति विजय नारायण दसरी। लता विजय दसरी और उनके पति विजय नारायण दसरी दत्तनगर के गिरी झुग्गी झोपड़ी में रहते हैं और उनको आज खुद का मकान इस रेनगर हाउसिंग फेडरेशन में Pradhan Mantri Awas Yojana के तहत मिला है। इसके बाद मैं आमंत्रित करना चाहूँगी रिजवाना लाल मोहम्मद मकानदार और उनके पति लाल मोहम्मद इस्माइल मकानदार। यह गरीबी हटाव झुग्गी झोपड़ी नंबर 2 में बीजापुर रोड में रहते हैं। इनको भी आज खुद का मकान प्राप्त हुआ है। और मैंने जैसे कि बताया कि इस योजना की, परियोजना की ये विशेषता है कि घरों की मालकियत हमारी माओं के बहनों के नाम पर की गई है। आदरणीय प्रधानमंत्री जी से अनुरोध है कि वे अपने कर कमलों द्वारा प्रधानमंत्री स्वनिधि परियोजना के कुछ प्रातिनिधिक लाभार्थियों को पत्र के रूप में निधि प्रदान करें। मैं आमंत्रित करना चाहूंगी मंच पर विजयालक्ष्मी सूर्यमणि इंगले, विजयालक्ष्मी सूर्यमणि इंगले, 10,000 का कर्जा इन्हें आज प्राप्त हो रहा है। जैसे कि हमने बताया कि कोरोना काल में जिनका रोजगार बंद हुआ, जिनके व्यवसाय बंद हुए, उन्हें खुद का रोजगार मिले, व्यवसाय शुरू हो, इसके लिए कर्जा दिया जा रहा है। विजयालक्ष्मी सूर्यमणि इंगले, सब्जी राशन की दुकान है इनकी। इसके बाद आमंत्रित करना चाहूंगी अर्चना राजशेखर कट्टा, इनकी रेडीमेड कपड़ों की दुकान है।
अ, मुझे यह बताते हुए खुशी हो रही है कि Solapur नगर निगम देश का पहला नगर निगम होगा कि केंद्र सरकार द्वारा ये जो टारगेट दिया गया था उसमें शत प्रतिशत से ज्यादा 127% की सफलता Solapur नगर निगम ने प्राप्त की है। इसके बाद नीलोफर असलम शेख, इन्हें आमंत्रित करना चाहूंगी। मेस के डिब्बे चलाती है नीलोफर जी घर चलाने के लिए, और इन्हें 10,000 का ऋण, उसका पत्र माननीय प्रधानमंत्री जी के हाथों से प्राप्त हो रहा है। टोटल 31 करोड़ से ज्यादा लोन इस परियोजना के तहत, प्रधानमंत्री स्वनिधि परियोजना के तहत बांटा गया है। इसके बाद मैं अनुरोध करूंगी कि हमारी टेक्निकल टीम से कि Pradhan Mantri Awas Yojana के अंतर्गत यह जो घरों का निर्माण हुआ है और Maharashtra में, अ, बाकी जिलों में 90,000 घरों का निर्माण हुआ है, उसकी जानकारी देने वाला एक छोटा सा वीडियो प्ले करें। टेक्निकल टीम से अनुरोध है।
ये 30,000 परिवारों के लिए जो घर बन रहे हैं ना, आज शिलान्यास हुआ है, चाबी देने के लिए हम ही आएंगे।
हर एक भारतीय को रहने के लिए घर देना ये सिर्फ प्राथमिकता नहीं बल्कि कर्तव्य है। इस विचार से सम्माननीय प्रधानमंत्री Narendra Modi जी के दूरदर्शी नेतृत्व में Pradhan Mantri Awas Yojana के अंतर्गत असंगठित मजदूरों के लिए रेनगर आवास योजना का निर्माण किया गया है। ये प्रोजेक्ट दुनिया के सबसे बड़े हाउसिंग प्रोजेक्ट्स में से एक है। इस योजना के तहत बीड़ी मजदूर, सफाई कर्मचारी, कपड़ा मिल मजदूरों को घरों का लाभ मिलने वाला है। Solapur से 11 किलोमीटर दूर कुंभारी गांव में 365 एकड़ जमीन पर 30,000 घरों का निर्माण किया जा रहा है, जहां कुल 1,50,000 लोग Solapur सिटी से कुंभारी गांव में बसने जा रहे हैं। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि हर घर की मालिकी महिला के नाम है। इसमें असंगठित मजदूरों को 300 स्क्वायर फीट का घर मिलेगा। इस आत्मनिर्भर टाउनशिप में घर के साथ पानी, बिजली, पाठशाला, कुशलता विकास केंद्र जैसी सुविधा के साथ ये शहर सोलर शहर एवं डिजिटल शहर है। इस योजना के तहत घर की कुल कीमत 5 लाख रुपए है, जिसमें 1.5 लाख रुपए भारत सरकार और 1 लाख रुपए Maharashtra सरकार की तरफ से दिए जाते हैं। अभिमान की बात यह है कि जनवरी 2019 में जब देवेंद्र फडणवीस जिनकी प्रेरणा से ये प्रोजेक्ट मूर्त रूप पा सका है, उन्हीं की सरकार राज्य में थी। तब इस प्रोजेक्ट का भूमि पूजन सम्माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी के हाथों से ही हुआ था और इस योजना के पहले चरण का यानी 15,024 घरों का समर्पण भी उनके ही हाथों हो रहा है। Pradhan Mantri Awas Yojana इस योजना के तहत पूरे Maharashtra में 1600 से ज्यादा परियोजनाओं में 90,000 घरों को प्रदान किया जा रहा है। अब तक योजना के तहत आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग ईडब्ल्यूएस के लिए 6 लाख से ज्यादा सब्सिडी वाले घरों को मंजूरी दी गई है। इनमें से कुल 2 लाख से ज्यादा मकानों का कार्य प्रगति पर है तथा 1.5 लाख से ज्यादा मकान पूर्ण हो चुके हैं। इन घरों में से बुनियादी ढांचे से परिपूर्ण 90,000 घर लाभार्थियों को सौंप दिए जाएंगे। आज का ये समर्पण समारोह देश के विकास में एक ऐतिहासिक कदम है।
विश्व की सबसे बड़ी आवास योजना आदरणीय प्रधानमंत्री जी के दूरदृष्टि और अथक प्रयासों का फल है। सारी दुनिया उनके नेतृत्व कौशल का लोहा मानती है। आप इस आधुनिक आत्मनिर्भर भारत का भरोसा है। आपको देखकर भारत का हर नागरिक सुरक्षित महसूस करता है। माननीय प्रधानमंत्री जी से अनुरोध है कि वे अपने प्रेरक विचारों से हम सबका मार्गदर्शन करें।
Maharashtra के गवर्नर श्री रमेश बैस जी, मुख्यमंत्री श्रीमान एकनाथ शिंदे जी, उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस जी, अजीत दादा पवार जी, Maharashtra सरकार के अन्य मंत्रीगण, जनप्रतिनिधिगण, श्री नरसैया आदाम, अदाम जी और Solapur के भाइयों और बहनों, नमस्कार। पंढरपूरच्या विठ्ठल आणि सिद्धेश्वर महाराज यांना भी नमस्कार करीत आहे। ये समय हम सभी के लिए भक्ति भाव से भरा हुआ है। 22 जनवरी को सियावर रामचंद्र की जय। 22 जनवरी को वो ऐतिहासिक क्षण आने वाला है जब हमारे भगवान राम अपने भव्य मंदिर में विराजने जा रहे हैं। हम सब ने आराध्य के दर्शन टेंट में करने की दशकों पुरानी पीड़ा अब दूर होने जा रही है। राम मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा से पहले कुछ संतों के मार्गदर्शन में मैं अपने यम नियमों में व्यस्त हूं और उसका मैं बड़ी कठोरता से पालन भी करता हूं और आप सबके आशीर्वाद से इन 11 दिनों में मैं वो साधना कर पाऊं ताकि मेरी कोई कमी न रह जाए। और इस पवित्र कार्य को करने का मुझे जो अवसर मिला है, साक्षी भाव से आपके आशीर्वाद से वहां जाऊंगा। साथियों, ये भी संयोग है कि इसकी शुरुआत, मेरे इस अनुष्ठान की शुरुआत Maharashtra के नासिक से पंचवटी की भूमि से हुई। राम भक्ति से भरे इस वातावरण में आज Maharashtra के 1 लाख से ज्यादा परिवारों का गृह प्रवेश हो रहा है। आप बताइए, मेरी खुशियां अनेक गुना बढ़ जाएगी कि नहीं बढ़ जाएगी? आपकी भी बढ़ जाएगी, नहीं बढ़ जाएगी? मुझे बहुत खुशी है कि Maharashtra के 1 लाख से अधिक गरीब परिवार भी 22 जनवरी को अपने पक्के घर में शाम को राम ज्योति प्रज्वलित करेंगे।
करेंगे ना? सब लोग राम ज्योति प्र, प्र, प्रज्वलित करेंगे, शाम को करेंगे, पूरे हिंदुस्तान में करोगे। अगर राम के नाम पर अपने मोबाइल का फ्लैश चालू कीजिए और राम ज्योति का संकल्प लीजिए। आप सबके मोबाइल की फ्लैश चालू कीजिए, सबके, जिसके हाथ में मोबाइल फोन है वो वहां दूर भी लोग हैं, मैंने तो सोचा नहीं था। ये फ्लैश लाइट होने के बाद दिखने लगा, इतनी भारी भीड़ है। जरा हाथ ऊपर करके बताइए, 22 तारीख शाम को राम ज्योति प्रगटाएंगे। शाबाश। आज Maharashtra के अलग-अलग शहरों के लिए 2000 करोड़ रुपए के 7 AMRUT projects का भी शुभारंभ किया गया है। मैं Solapur वासियों को, Maharashtra के मेरे भाई बहनों को बहुत बहुत बधाई देता हूं। और अभी मैं माननीय मुख्यमंत्री जी को सुन रहा था, उन्होंने एक बात कही कि मोदी जी के कारण Maharashtra का गौरव बहुत बढ़ रहा है। श्रीमान शिंदे जी, ये सुनकर तो अच्छा लगता है और पॉलिटिशियन को तो ज्यादा अच्छा लगता है, लेकिन सच्चाई ये है कि Maharashtra का नाम रोशन हो रहा है Maharashtra की जनता के परिश्रम और आप जैसी प्रगतिशील सरकार के कारण हो रहा है, और इसलिए पूरा Maharashtra बधाई के पात्र है। साथियों, प्रभु राम ने हमें हमेशा अपने वचन की मर्यादा रखने की सीख दी है। मुझे खुशी है कि Solapur के हजारों गरीबों के लिए, हजारों मजदूर साथियों के लिए हमने जो संकल्प लिया था वो आज पूरा हो रहा है। आज पीएम आवास योजना के तहत बनी देश की सबसे बड़ी सोसाइटी का लोकार्पण हुआ है।
और मैं जाकर के देख के आया, मुझे भी लगा कि काश मुझे भी बचपन में ऐसे घर में रहने का मौका मिला। ये चीजें देखता हूं, मन को इतना संतोष होता है। इन हजारों परिवारों के सपने जब साकार होते हैं तो उनके आशीर्वाद मेरी सबसे बड़ी पूंजी होते हैं। और जब मैं इस प्रोजेक्ट का शिलान्यास करने आया था, तब मैंने आपको गारंटी दी थी कि आपके घरों की चाबी देने भी मैं खुद आऊंगा। आज मोदी ने ये गारंटी पूरी की है। आप जानते ही हैं, मोदी की गारंटी यानी गारंटी पूरा होने की गारंटी, यानी मोदीची गारंटी म्हणजे गारंटी पूर्ण होण्याची संपूर्ण गारंटी। अब ये लाखों रुपए के घर आपकी संपत्ति है। मैं जानता हूं जिन जिन परिवारों को ये घर मिले हैं, उनकी अनेक पीढ़ियों ने बेघर रहते हुए कितने तरह के कष्ट झेले हैं। मुझे विश्वास है कि इन घरों के साथ कष्टों का वो कुचक्र टूटेगा और आपके बच्चों को वो सब नहीं देखना पड़ेगा जो आपने देखा है।
22 जनवरी को जो राम ज्योति आप जलाएंगे, वो आप सभी के जीवन से गरीबी का अंधेरा दूर करने की प्रेरणा बनेगी। आपका जीवन खुशियों से भरा रहे, यही प्रभु राम से मेरी कामना है। और मैं देख रहा था, अभी जुस्सादार भाषण सुन रहा था अदाम जी का, मुझे खुशी हुई कि 2019 में जब मैं मिला था तो वो काफी पतले थे। आज देखिए फल खा खा करके हैं, सफलता के फल, काफी वजन बढ़ा है। और ये भी मोदी जी गारंटी का परिणाम है। मेरे प्यारे भाइयों बहनों, जब ये मकान आपको मिल रहे हैं, जीवन की शुरुआत हो रही है, तो मेरा यही भाव है, आपले जीवन सुखाने भरून राहो, हीच राम प्रभुची इच्छा आहे। मेरे परिवारजनों, हमारी सरकार पहले दिन से प्रयास कर रही है कि श्री राम के आदर्शों पर चलते हुए देश में सुशासन हो, देश में ईमानदारी का राज हो। ये राम राज्य ही है जिसने सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास की प्रेरणा दी है। मानस में संत तुलसीदास जी कहते हैं कि जे ही विधि सुखी हो ही पुर लोगा, जे ही विधि सुखी हो ही पुर लोगा, करही कृपा निधि सोई संजोगा। यानी जनता जिससे सुखी होती है, कृपा निधान श्री रामचंद्र जी वैसे ही कार्य किया करते थे। जनता जनार्दन की सेवा के लिए इससे बड़ी प्रेरणा और क्या हो सकती है। इसलिए 2014 में सरकार बनते ही मैंने कहा था, मेरी सरकार गरीबों के लिए समर्पित सरकार है।
इसलिए हमने एक के बाद एक ऐसी योजनाएं लागू की जिससे गरीब की मुश्किलें कम हो, उनका जीवन आसान बने। साथियों, घर ना होने की वजह से, शौचालय ना होने की वजह से गरीब को कदम कदम पर अपमानित होना पड़ता था। विशेष रूप से हमारी माताओं, बहनों, बेटियों के लिए ये बहुत बड़ी सजा थी। और इसलिए सबसे पहले हमने गरीबों के घर और शौचालय के निर्माण पर ध्यान दिया। हमने 10 करोड़ से ज्यादा शौचालय बनाकर गरीबों को दिए। वो सिर्फ शौचालय नहीं है, हमने इज्जत घर दिया है, मेरी माताओं बहनों की इज्जत की गारंटी दी है। हमने 4 करोड़ से अधिक पक्के घर बनाकर गरीबों को दिए। आप सोच सकते हैं, जिनको यहां घर मिला है, पूछ लीजिए जीवन में कितना संतोष है। ये तो 30,000 है, हम 4 करोड़ को दे चुके हैं। कितना संतोष होता होगा। दो प्रकार के विचार रहते हैं। एक राजनीतिक उल्लू सीधा करने के लिए लोगों को भड़काते रहो, भड़काते रहो, भड़काते रहो। हमारा मार्ग है डिग्निटी ऑफ लेबर, हमारा मार्ग है आत्मनिर्भर श्रमिक, हमारा मार्ग है गरीबों का कल्याण। और मैं आपसे कहना चाहता हूं, जो नए घरों में रहने जाने वाले हैं, आप बड़े-बड़े सपने देखिए, छोटे सपने मत देखना। और ये मोदी की गारंटी है, आपके सपने ये मेरा संकल्प है। पहले के समय में शहरों में जहां झुग्गियां ही झुग्गियां बनी, आज हम उन झुग्गी वासियों को पक्के घर बनाकर देने का काम कर रहे हैं। सरकार की कोशिश है कि रोजी रोटी के लिए गांव से आने वाले लोगों को भाड़े पर झुग्गियों में ना रहना पड़े। आज शहरों में ऐसी कॉलोनियां बनाई जा रही हैं जहां उचित किराए पर ऐसे साथियों को मकान मिल सके। एक बड़ा अभियान हम चला रहे हैं। हमारी कोशिश है कि जहां लोग काम करते हैं उसके आसपास ही आवास का प्रबंध हो।
मेरे परिवारजनों, हमारे देश में लंबे समय तक गरीबी हटाओ के नारे लगते रहे, लेकिन इन नारों के बावजूद गरीबी नहीं हटी। ऐसे सूत्र चलते थे, आधी रोटी खाएंगे। अरे क्यों भाई, आधी रोटी खाएंगे और तुमको वोट देंगे, ऐसा कहते थे लोग। क्यों आधी रोटी खाएंगे? मोदी है, पूरी खाएंगे। जनता जनार्दन का यही सपना, यही संकल्प, यही तो फर्क है। और साथियों, जैसे Solapur श्रमिकों की नगरी है ना, मेरा कार्यक्षेत्र अहमदाबाद रहा, वो भी श्रमिकों की नगरी है, वो भी टेक्सटाइल के श्रमिकों की नगरी है। अहमदाबाद और Solapur का इतना निकट नाता है, और मेरा तो Solapur से और भी निकट नाता है। मेरे अहमदाबाद में यहां से पद्मशाली काफी परिवार अहमदाबाद में रहते हैं, और मेरे जीवन का सौभाग्य रहा, मेरे पूर्वाश्रम में मुझे महीने में तीन चार बार भोजन खिलाते थे हमारे पद्मशाली परिवार। छोटी चाल में रहते थे, तीन लोगों के बैठने की जगह नहीं होती थी, लेकिन मुझे कभी भूखा सोने नहीं देते थे। और मैं तो आश्चर्य था, एक दिन Solapur के किसी सज्जन ने, बहुत साल हो गए, नाम मुझे याद नहीं रहा है, उन्होंने बड़ी अच्छी तरह वीव किया हुआ, वीविंग किया हुआ एक बहुत बढ़िया चित्र मुझे भेजा। Maharashtra के सतारा के लक्ष्मणराव इनामदार वकील साहब, जिनका मेरे जीवन में घड़ने में बहुत बड़ा रोल था, कहीं से वो चित्र ला करके उस चित्र को उन्होंने इस प्रकार से उकेरा था अपनी बुनने की कला से, और वो मुझे अद्भुत चित्र उन्होंने भेजा था। आज भी Solapur मेरे दिल में बसा। मेरे परिवारजनों, हमारे देश में लंबे समय तक ये जो गरीबी हटाओ के नारे लगते रहे ना, लेकिन इन नारों के बावजूद गरीबी नहीं हटी। और इसका सबसे बड़ा कारण यह था कि गरीबों के नाम पर योजनाएं तो बनाई जाती थी, लेकिन उनका लाभ असली हकदार को नहीं मिलता था।
पहले की सरकारों में गरीब के हक का पैसा बीच में ही बिचौलिए लूट जाते थे। यानी पहले की सरकारों की नीयत, नीति और निष्ठा कटघरे में थी। हमारी नीयत साफ है और नीति गरीबों को सशक्त करने की है। हमारी निष्ठा देश के प्रति है। आमची निष्ठा देशाप्रति आहे, भारताला विकसित राष्ट्र बनवण्यासाठी आहे। इसलिए मोदी ने गारंटी दी कि सरकारी लाभ अब डायरेक्ट लाभार्थी तक पहुंचेगा, कोई बिचौलिया नहीं। हमने लाभार्थियों के रास्ते में खड़े बिचौलियों को हटाने का काम किया। ये जो लोग कुछ चिल्लाते हैं ना, उसका कारण यही है, मलाई खाना उनका बंद हो गया है। हमने बीते 10 वर्षों में 30 लाख करोड़ रुपए से ज्यादा सीधे गरीब, किसान, महिला और युवा लाभार्थियों के बैंक खातों में ट्रांसफर किए। जनधन, आधार और मोबाइल कवायद बनाकर हमने करीब 10 करोड़ ऐसे फर्जी लाभार्थियों को हटाया जिनका जन्म भी नहीं हुआ था और जो आपके हित के पैसे खा रहे थे। जो बेटी पैदा नहीं हुई वो विधवा हो जाती थी, सरकार से पैसे मार लिए जाते थे। जो व्यक्ति पैदा नहीं हुआ उसको बीमार दिखा करके रुपये मार लिए जाते थे। साथियों, जब हमारी सरकार ने गरीबों को सर्वोच्च प्राथमिकता देते हुए काम किया, गरीब कल्याण की अनेक योजनाएं शुरू की, तो इसके नतीजे भी निकले। हमारी सरकार के 9 वर्षों में 25 करोड़ लोग गरीबी से बाहर निकले हैं। यह आंकड़ा छोटा नहीं है साहब, 10 साल की तपस्या का परिणाम है। गरीबों के लिए जिंदगी खपाने के संकल्प का परिणाम है। और जब सच्ची इच्छा, निष्ठा, पवित्रता से काम करते हैं तो परिणाम भी अपनी आंखों के सामने दिखते हैं साथ। और इसके कारण बाकी साथियों को भी विश्वास मिला है कि वे भी गरीबी को हरा सकते हैं। साथियों, देश के 25 करोड़ लोगों ने गरीबी को कैसे परास्त किया, ये देश के लोगों की बहुत बड़ी सफलता है। मैंने हमेशा कहा है कि गरीब को साधन संसाधन मिले तो उसमें इतना सामर्थ्य है वो गरीबी को परास्त कर देता है। इसलिए हमने देश के गरीबों को सुविधाएं दी, साधन दिए और उनकी हर चिंता दूर करने का ईमानदारी से प्रयास किया। एक समय था जब गरीब की सबसे बड़ी चिंता थी दो वक्त की रोटी। आज हमारी सरकार ने देश के गरीबों को मुफ्त राशन देकर उसे अनेक चिंताओं से मुक्त किया है। आधी रोटी खा के नारे नहीं लगाएगा। कोरोना के समय शुरू की गई ये योजना अब अगले पांच साल तक भी ये बढ़ा दी गई है। और मैं देशवासियों को वादा देता हूं, मुझे संतोष है कि 25 करोड़ लोग गरीबी से बाहर आए हैं। और मुझे यह भी पता है कि आने वाले पांच साल जो गरीबी से बाहर निकले हैं उनको भी ताकत देते रहना पड़ेगा ताकि कभी किसी कारण वो गरीबी में लौट न जाए, फिर मुसीबत में फंस न जाए। और इसलिए जो योजनाएं हैं ना, उसका फायदा भी उनको मिलता रहने वाला है। एक्चुअली उनको तो ज्यादा देना का मन करता है, क्योंकि वो हिम्मत के साथ मेरे संकल्प को पूरा करने के लिए 25 करोड़ लोग, 50 करोड़ भुजाएं आज मेरी साथी बन गए हैं। और साथियों, हमने सिर्फ मुफ्त राशन की व्यवस्था ही नहीं की, बल्कि राशन कार्ड से जुड़ी जुड़ी समस्या को भी हल किया। पहले एक जगह बना राशन कार्ड दूसरे राज्य में चल ही नहीं पाता था। अगर कोई साथी काम के लिए दूसरे राज्य जाता था तो वहां उसे राशन लेने में बहुत सी मुश्किलें आती थी। हमने एक देश एक राशन कार्ड की व्यवस्था बनाई। इससे एक राशन कार्ड पूरे देश में चलता है। अगर Solapur का व्यक्ति अगर चेन्नई में जाकर के कारोबार रोजी रोटी कमाता है तो राशन कार्ड नया नहीं निकालना पड़ेगा, चेन्नई में भी इसी राशन कार्ड से उसको अन्न मिलता रहेगा। और यही तो मोदी की गारंटी है।
साथियों, हर गरीब की हमेशा से चिंता रही है कि वो अगर बीमार हो गया तो फिर इलाज कैसे लगाएगा, और गरीब परिवार में अगर एक आध बार इलाज बीमारी आ गई तो मेहनत करके गरीबी से बाहर निकलने के उसकी सारी बातें टूट जाती हैं, वो फिर से बीमारी के कारण गरीबी के अंदर फंस जाता है, पूरा परिवार फिर संकट में फंस जाता था। इसे समझते हुए हमारी सरकार ने 5 लाख रुपए तक के मुफ्त इलाज की सुविधा देने वाली आयुष्मान योजना शुरू की। आज इस योजना ने गरीबों के 1 लाख करोड़ रुपए खर्च होने से बचाए। आप कल्पना कर सकते हैं, अगर मैं 1 लाख करोड़ रुपए की योजना घोषित कर देता तो पता नहीं 6-6 दिन तक अखबारों में हेडलाइन चलती रहती, टीवी में भी चमकता रहता। लेकिन ये मोदी की गारंटी की ताकत है, 1 लाख करोड़ रुपया इस योजना ने आपकी जेब में बचा दिया और जिंदगी बच गई हो। और आज सरकार पीएम जन औषधि केंद्रों पर 80%, 80% डिस्काउंट पर दवाई दे रही है। इससे भी गरीबों के 30,000 करोड़ रुपए खर्च होने से बचे हैं। गरीब परिवार में बीमारी होने का एक बहुत बड़ा कारण गंदा पानी भी होता है। इसलिए हमारी सरकार आज जल जीवन मिशन चला रही है, हर घर को पानी के कनेक्शन से जोड़ रही है। साथियों, इन योजनाओं का लाभ पाने वालों में सबसे बड़ी संख्या पिछड़ों और जनजातीय समुदाय के लोगों की है। गरीब को पक्का घर मिले, शौचालय मिले, उसके घर में बिजली कनेक्शन हो, पानी हो, ऐसी सारी सुविधाएं ये सच्चे अर्थ में सामाजिक न्याय की मोदी की गारंटी है। इसी सामाजिक न्याय का सपना संत रविदास जी ने देखा था। इसी भेदभाव रहित अवसर की बात कबीरदास जी ने कही थी। इसी सामाजिक न्याय का मार्ग ज्योतिबा फुले, सावित्रीबाई फुले ने दिखाया था, बाबा साहब आंबेडकर ने दिखाया था। मेरे परिवारजनों, गरीब से गरीब को भी आर्थिक सुरक्षा का कवच मिले, ये भी मोदी की गारंटी है। 10 वर्ष पहले तक गरीब परिवार जीवन बीमा के बारे में सोच भी नहीं सकता था। आज उसे दो-दो लाख रुपए तक के दुर्घटना और जीवन बीमा की सुरक्षा मिली है। ये बीमा सुरक्षा मिलने के बाद ये आंकड़ा भी आपको प्रसन्न करेगा। ये बीमा सुरक्षा मिलने के बाद 16,000 करोड़ रुपए उन गरीब परिवारों को मिले हैं जिनके परिवार में कोई मुसीबत आ गई और ये बीमा के रूप में उनके खातों में ट्रांसफर किए गए। साथियों, आज मोदी की गारंटी सबसे अधिक उनके काम आ रही है जिनके पास बैंक को गारंटी देने के लिए कुछ नहीं था। यहां इस सभा में भी अनेक साथी ऐसे हैं जिनके पास 2014 तक एक बैंक खाता तक नहीं था। जब बैंकों में खाता ही नहीं था तो उन्हें बैंकों से लोन कैसे मिलता? जनधन योजना चलाकर हमारी सरकार ने 50 करोड़ गरीबों को देश की बैंकिंग व्यवस्था से जोड़ा। आज यहां पीएम स्वनिधि के 10,000 लाभार्थियों को भी बैंकों से मदद दी गई है और कुछ टोकन मुझे यहां देने का अवसर मिला है। 10,000 देश भर में फुटपाथ पर छोटे छोटे काम करने वाले लोग, सब्जी बेचने के लिए अपनी सोसाइटी में आकर के सब्जी बेचने वाले लोग, दूध बेचने वाले लोग, अखबार बेचने वाले लोग, रास्ते पर खड़े रह करके खिलौने बेचने वाले लोग, फूल बेचने वाले लोग, ऐसे लाखों साथियों को पहले किसी ने पूछा नहीं था और जिनको किसी ने पूछा नहीं, मोदी ने उसको पूजा है। आज मोदी ने पहली बार इन्हें पूछा है, इनकी मदद के लिए आगे आया है। इन साथियों को पहले बाजार से महंगे ब्याज पर ऋण लेना पड़ता था क्योंकि इनके पास बैंक को देने के लिए गारंटी नहीं थी। मोदी ने इनकी गारंटी ली। बैंकों से मैंने कहा ये मेरी गारंटी है, उनको पैसे दीजिए, ये गरीब लोग लौटा देंगे। मेरा गरीब पर भरोसा है। और आज बिना गारंटी को ये रेहड़ी पटरी वाले लोगों को बैंक से लोन मिल रहा है। ऐसे साथियों को अभी तक हजारों करोड़ रुपए की मदद दी गई है। मेरे परिवारजनों, Solapur तो उद्योगों का शहर है, मेहनत का मजदूर भाई बहनों का शहर है। यहां निर्माण कार्य से छोटे और लघु उद्योगों से अनेक साथी जुड़े हुए हैं। Solapur के वस्त्र उद्योग की पहचान तो देश और दुनिया में है। सोलापुरी चादर के बारे में कौन नहीं जानता।
देश में यूनिफॉर्म का काम करने वाली एमएसएमई का सबसे बड़ा क्लस्टर Solapur में है। मुझे बताया गया कि यहां विदेशों से भी बड़ी संख्या में यूनिफॉर्म के ऑर्डर आते हैं। साथियों, कपड़े सिलने का ये काम तो अनेक पीढ़ियों से चल रहा है। पीढ़ियां बदली, फैशन बदले, लेकिन क्या किसी ने कपड़े सिलने वाले साथियों के बारे में कभी सोचा था क्या? मैं इन्हें अपना विश्वकर्मा साथी मानता हूं। ऐसे हर विश्वकर्मा साथियों का जीवन बदलने के लिए हमने पीएम विश्वकर्मा योजना बनाई है। और कभी-कभी आप मेरे जैकेट देखते हैं ना, उसमें कुछ जैकेट Solapur से मेरा एक साथी बना करके मुझे भेजता है, मेरे मना करने पर भी भेजता रहता है। एक बार तो मैंने उसको फोन करके बहुत डांटा, भाई तुम मुझे मत भेजो। बोले नहीं साहब, वो आज भी मुझे मिल गया है, बोले मैं लेके आया हूं। साथियों, ये विश्वकर्मा योजना के तहत इन साथियों को ट्रेनिंग दी जा रही है, आधुनिक उपकरण दिया जा रहा है। अपना काम आगे बढ़ाने के लिए इन्हें बैंकों से बिना गारंटी दिए लाखों रुपए का ऋण भी मिल रहा है। इसलिए मैं Solapur के सभी विश्वकर्मा साथियों से कहूंगा कि इस योजना से आप भी तेजी से जुड़िए। आजकल तो विकसित भारत संकल्प यात्रा गांव-गांव, मोहल्ले-मोहल्ले पहुंच रही है। इसमें मोदी की गारंटी वाली गाड़ी है। इसमें आप पीएम विश्वकर्मा सहित सरकार की हर योजना से जुड़ सकते हैं। मेरे परिवारजनों, विकसित भारताच्या निर्मितीसाठी आत्मनिर्भर भारत बनवणे जरुरीच आहे। विकसित भारत के निर्माण के लिए आत्मनिर्भर भारत बनना जरूरी है। और आत्मनिर्भर भारत बनाने में हमारे छोटे, लघु और कुटीर उद्योगों की बहुत बड़ी भागीदारी है। इसलिए केंद्र सरकार एमएसएमई को, छोटे उद्योगों को लगातार बढ़ावा दे रही है। कोरोना काल में जब एमएसएमई पर संकट आया तो सरकार ने इन्हें लाखों करोड़ रुपए की मदद की थी। इससे लघु उद्योगों में बड़ी संख्या में रोजगार खत्म होने से बच पाए। आज सरकार देश के हर जिले में वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट योजना भी चला रहा है। वोकल फॉर लोकल का अभियान भी आज हमारे छोटे उद्योगों के प्रति जागरूकता बढ़ा रहा है।
आज जिस प्रकार दुनिया में भारत की साख बढ़ रही है, उससे मेड इन इंडिया उत्पादकों के लिए संभावनाएं भी बढ़ रही है। केंद्र सरकार के इन सारे अभियानों का लाभ Solapur के लोगों को हो रहा है, यहां के उद्योगों को हो रहा है। मेरे परिवारजनों, हमारी केंद्र सरकार के तीसरे कार्यकाल में, अगले मेरे कार्यकाल में भारत भी दुनिया की टॉप 3 अर्थव्यवस्था में शामिल होने वाला है। मैंने देशवासियों को गारंटी दी है कि आने वाले मेरी टर्म में मैं पहले 3 देशों में दुनिया में भारत को ला करके खड़ा करूंगा। ये मोदी ने गारंटी दी और आपके भरोसे मुझे लगता है मेरी ये गारंटी पूरी होगी। आपके आशीर्वाद की ताकत है। अर्थव्यवस्था के इस विस्तार में Solapur जैसे Maharashtra के हमारे अनेक शहरों की बड़ी भूमिका है। डबल इंजन की सरकार इसलिए इन शहरों में पानी और सीवेज जैसी सुविधाओं को लगातार बेहतर बना रही है। शहरों को अच्छी सड़कें, रेलवे और हवाई मार्ग से जोड़ने का काम तेजी गति से चल रहा है। संत ज्ञानेश्वर महाराज पालखी मार्ग हो या संत तुकाराम पालखी मार्ग हो, इन पर भी तेजी से काम जारी है। रत्नागिरी, कोल्हापुर और Solapur के बीच 4 लेन हाईवे का काम भी जल्द ही पूरा होगा। आप सभी परिवारजनों ने ऐसे ही विकास के लिए हम सभी को बहुत आशीर्वाद दिया है। ये आशीर्वाद ऐसे ही बना रहे, इसी विश्वास के साथ साथियों, आज अपना पक्का घर मिला है। जिन्हें पक्का घर मिला है उनको फिर से बधाई। मेरे साथ बोलिए, दोनों हाथ ऊपर करके बोलिए, भारत माता की। आवाज पूरे Maharashtra में पहुंचनी चाहिए। भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की। ये जो आप जयकारा बुला रहे हैं ना, ये जयकारा देश के हर गरीब में नया विश्वास पैदा करने की ताकत रखता है। बहुत बहुत धन्यवाद।
मैं इस लोकार्पण समारोह के संपन्न होने की औपचारिक घोषणा करती हूँ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।